दक्षिणा बात ही कहीं और की है। दक्षिणा और दान की भी आपस में कोई तुलना नहीं है। दाम तो बहुत दूर की बात है। दान में तैयारी होती है, दान में तो उम्मीद होती है, दान में तो चाहा जा रहा होता है कि जिसको दान दे रहे हैं उसे दान से कुछ लाभ हो जाए, भविष्य में हो जाए लाभ। दक्षिणा तब दी जाती है जब लाभ हो गया। दान दिया जाता है उसको जो लाभान्वित होगा भविष्य में, और दक्षिणा उससे आती है जो लाभान्वित हो ही गया, जिसके लिए अब कोई भविष्य नहीं बचा, जिसका सब अंधेरा मिट गया, जिसकी सब गांठें खुल गईं, चित्त सरल हो गया, ग्रंथियां कट गईं, वो फिर दक्षिणा देता है। तो दक्षिणा देना भी बड़े अधिकार की बात है। दक्षिणा देने वाले को पहले ये पूरा भरोसा होना चाहिए कि भाई उसे कुछ मिल ही गया है, और ये भरोसा ही दक्षिणा देने की पात्रता बनता है। ये भरोसा आपको बड़ा असहाय कर देता है, विवश हो जाते हैं आप इस भरोसे के आगे।